राजस्थान की राजनीति में लंबे समय से जुड़े हुए घनश्याम तिवारी के नाम की घोषणा कर दी गई है BJP के राज्यसभा के उम्मीदवार के तौर पर, जिसके बाद से घनश्याम जी के घर पर खुशी की लहर है। बात करेंगे उनसे। घनश्याम जी, लंबे संघर्ष के बाद क्या मानेंगे आप इसको जो राज्यसभा की टिकट के तौर पर आपके नाम की घोषणा की गई है?
देखिए, राज्यसभा की टिकट जो केंद्रीय नेतृत्व ने मुझे दी है, मैं केंद्रीय नेतृत्व के प्रति कृतज्ञ हूं, उनके प्रति आभार प्रकट करता हूं और उनका ऋणी हूं और उन्होंने जो मेरे से चाहा है उसी राह पर चलकर मैं काम करूंगा।
घनश्याम जी, एक समय ऐसा था जब आप BJP में ही विरोध का स्वर अपनाए हुए थे, वसुंधरा राजे के खिलाफ आपने अपना स्वर जो है काफी प्रखर किया हुआ था। उसके बाद से अब में क्या चेंज हो गया है? आप पार्टी छोड़कर भी चले गए थे, आपको हार का सामना भी करना पड़ा, तब से अब में क्या बदलाव आ चुका है सर?
वो बातें मैं कब का ही भूल चुका।
आप भूल चुके हैं, पर जो लोग हैं वो नहीं भूलेंगे सर। आपको पता है कि राजनीति में आप मानेंगे क्या कि तब एक समय था, अब एक समय है। भले ही आपके प्रशंसकों के लिए, आपके जो लोग हैं उनके लिए खुशी की बात है, पर बदलाव को कैसे देखते हैं आप?
नहीं, कोई बदलाव नहीं है। मैं भारतीय जनता पार्टी में शुरू से हूँ, विचारधारा के प्रति आबद्ध हूँ, संघ का स्वयंसेवक हूँ और उसी विचारधारा के आधार पर मैं काम करता रहूँ और उसी विचारधारा के आधार पर काम करता रहूंगा। और जहां तक वसुंधरा जी का सवाल है, कल सबसे पहले उन्होंने मुझे फोन कर बधाई दी थी, सूचना दी थी, मुझे सूचना भी नहीं थी। इस प्रकार से कोई विवाद नहीं है इसका।
आपने कहा कोई विवाद नहीं है सर, क्या मानेंगे कि एक जातीय समीकरण बिठाने की वजह से कारण एक था कि आपको टिकट मिली?
देखिए, किस समीकरण से टिकट दी है ये तो केंद्रीय नेतृत्व का सोच है, लेकिन मैं हमेशा सामाजिक समरसता के लिए और सबको, सबके साथ, सबके विश्वास के लिए जो प्रधानमंत्री जी का नारा है उसी के साथ काम करता रहा हूं और करता रहूंगा।
घनश्याम जी, मैं पहले भी आपका कई बार इंटरव्यू कर चुका हूं, कई बार आपसे बातचीत भी हुई है। आपने एक मुद्दा उठाया था तेरह सिविल लाइंस बंगले का, आपने कहा जब तक वो बंगला खाली नहीं होगा आप आंदोलन करेंगे। क्या वो मुद्दे सारे छूट गए हैं सर पहले वाले?
वो मुद्दे खत्म हो चुके हैं न्यायालयों के द्वारा।
आपको लगता है क्या सर जो राजस्थान में दूसरी सीट पर BJP टक्कर दे पाएगी? क्योंकि कांग्रेस कह रही है कि तीन सीटें वो जीतेगी, BJP कह रही है कि कम से कम एक सीट तो हम जीतेंगे।
नहीं, एक तो BJP जीतेगी जीतेगी और दूसरी सीट पर BJP का प्रांतीय नेतृत्व क्या निर्णय करेगा उस निर्णय के साथ रहूंगा।
घनश्याम जी, आप लंबे लंबे समय से जुड़े रहे हैं BJP के साथ। एक समय था जब आप भैरव सिंह शेखावत के माना जा रहा था कि उत्तराधिकारी भी हो सकते हैं। क्या लगता है अगले साल जो विधानसभा का चुनाव होना है राजस्थान में, क्या कड़ी टक्कर दे पाएगी BJP कांग्रेस को? क्या लगता है आपको?
देखिए, अगला जो विधानसभा का चुनाव है वो तो दीवार पर लिखा हुआ साफ दिखाई दे रहा है कि कांग्रेस पार्टी को पिछली बार 24 सीट मिली थी, इस बार 24 सीट भी मिलना उनके लिए मुश्किल है, क्योंकि आम जनता पूर्ण तरह त्रस्त है और कांग्रेस पार्टी को उखाड़ फेंकने के लिए कृत संकल्प है दो कारणों से। एक तो कांग्रेस की जो राष्ट्रीय नीतियां हैं तुष्टीकरण की, और जिस प्रकार से बाहर जाकर राहुल गांधी भारत की बदनामी करते हैं, उनके केंद्रीय नेतृत्व कारण से और राजस्थान की भयंकर लड़ाई के कारण से और राजस्थान के कुशासन के कारण से, पूर्णतः भ्रष्टाचार में डूबे हुए शासन के कारण से राज्य की जनता उकता चुकी है और राज्य की जनता उसको हटाने के लिए कृत संकल्प है।
और घनश्याम जी, कुछ टाइम पहले आप अशोक गहलोत जी के साथ स्टेज शेयर कर रहे थे, आप वहां पर पहुंचे थे, समर्थन भी जताया था आपने कांग्रेस के प्रति।
बीत गई सो बात गई।
एक आखिरी सवाल सर, आप कह रहे थे कि कांग्रेस का सुपड़ा साफ हो जाएगा फलाना, बट क्या BJP के अंदर ही जब इतनी धड़ों की बातें की जा रही हैं कि ये पूनिया धड़ा है, ये वसुंधरा गुट है, तो ऐसे में क्या लगता है कि BJP की जो आंतरिक कलह की बात कही जा रही थी उसका फर्क पड़ सकता है जो नतीजे होंगे उस पर?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी सिद्धांतनिष्ठ और विचार आधारित पार्टी है, तो जो सिद्धांतनिष्ठ और विचार आधारित पार्टी होती है उस पार्टी में व्यक्तिगत धड़ों का कोई महत्व नहीं होता है। इसलिए व्यक्तिगत रूप से राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं हो सकती हैं, लेकिन विचारधारा के आधार पर भारतीय जनता पार्टी एकजुट है और विचारधारा के आधार पर ही पार्टी चुनाव लड़ेगी और काम करेगी।
पिछले करीब 10 सालों में ghanshyam tiwari कई बार सवाल उठा चुके हैं भ्रष्टाचार से लेकर राजनीतिक जीवन में साफगोई को लेकर, पर अब वो कहते हैं कि बीत गई सो बात गई और इस समय खुश हैं कि उन्हें राज्यसभा के उम्मीदवार के तौर पर BJP के द्वारा नामांकित करने की निर्णय ले लिया गया है। कैमरा पर्सन मनीष के साथ देवंकुर वधावन।